तो भाई कल के डेट में BTEUP यानी board of technical education Uttar Pradesh D pharma के साथ साथ इंजीनियरिंग का भी यहाँ पे रिजल्ट जो है डिक्लेयर कर दिया गया है। अब बात करते हैं कि कितने बच्चे पास हैं, क्या है रिजल्ट का स्टेटस जो है, क्या है एनालिसिस इसका, कितने बच्चे पास हैं, कितने बच्चे फेल हैं, कितनों को जीरो दिया गया और कौन है फार्मेसी का टॉपर। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि बेसिक डिटेल की। तो जहाँ पर लगभग सिक्सटी सिक्स परसेंट बच्चे जो है पास हो चुके हैं और लगभग थर्टी थ्री परसेंट यानी तैंतीस परसेंट बच्चे यहाँ पे फेल हो चुके हैं इस बार के एग्जाम में। पहले के कंपेयर में हम बात करें पिछले साल के कंपेयर में तो इस साल फेल होने की संख्या बहुत ज़्यादा है, लेकिन हाँ जिन्होंने पढ़ा था ढंग से उनका काफ़ी अच्छा रिजल्ट भी आया है। अब बात करें फेल की या जीरो की तो लगभग दो हज़ार पाँच सौ चार बच्चों को बिल्कुल जीरो इसलिए दिया गया है कि अपने आंसर शीट वाली कॉपी में अपना मोबाइल नंबर लिख दिए थे और जो भी एग्जाम कमेटी थी वो डिसाइड की है कि भैया जो अपना मोबाइल नंबर लिखे हैं उनको जीरो देना है। ऐसा कुछ रिजल्ट मेरे पास है जो कि हम नेक्स्ट वीडियो में शो करेंगे। इसी के साथ हम बात करें फार्मेसी की टॉपर की तो रितेश जी हैं जो कि बाराबंकी से हैं। अब बोर्ड की तरफ से कुछ गलती हुई है, क्या गलती हुई है भैया? तो environmental education and disaster management करके आप सभी BTEUP वाले स्टूडेंट का एक सब्जेक्ट होता था जो कि फार्मेसी वालों को भी पढ़ना होता था। इसका फुल नंबर पचास होता था, यानी फुल नंबर पचास और पासिंग नंबर जो है सत्रह है। लेकिन इस साल के रिजल्ट में बहुत से बच्चों का चाहे आठ, दस, बारह, पंद्रह, सोलह भी है तो उन बच्चों को पास यहाँ पे स्टेटस में दिख रहा है रिजल्ट में, लेकिन वो मार्क जो आपका रिजल्ट है वो गलत है बोर्ड की तरफ से, उसमें गलती है। शायद से शायद बाद में सुधार हो जाएगा या फिर आप रीचेकिंग या कंप्लेन दर्ज करा सकते हैं अपने कॉलेज के थ्रू, या फिर वो अपडेट हो जाएगा कुछ बाद, यानी रिजल्ट यानी मार्कशीट जो आपकी रिजल्ट बना है इसमें ये गड़बड़ी है कि सत्रह पासिंग होना चाहिए जबकि कम पे भी पास है। पिछले साल भी रिजल्ट में काफ़ी कुछ गड़बड़ी थी कि भैया चालीस नंबर से ज़्यादा होने के बावजूद भी बहुत से बच्चों को फेल दिखा रहा था और बहुत से बच्चों को चालीस नंबर से कम होने के बावजूद भी पास। तो इस बार ज़्यादातर जो नोटिस की जा रही है वो नोटिस ये किया जा रहा है कि भैया environmental education and disaster management में कम नंबर होने के बावजूद भी फर्स्ट डिवीजन ऐसा लिख करके आ रहा है, यानी आपको पास माना गया है, जबकि ये आपका रिजल्ट जो है गलत है। बात करें तो बहुत से बच्चों का ऐसा कहना है कि सर डबल ए लिख करके आ रहा है जबकि हम गए थे, तो भैया आप उसके लिए चेकिंग करवा सकते हो, अपने कॉलेज वगैरह में पता करो, या जहाँ एग्जाम दिए थे आप अपने कॉलेज में प्रिंसिपल वगैरह से बात करो कि सर हम गए थे तो फिर एब्सेंट क्यों हो रहा है। ऐसा भी हो सकता है कि आप आंसर शीट वाली कॉपी में अपना रोल नंबर वगैरह कुछ गलत फिल कर दिया होगी। चलिए बात करते हैं, बहुत से बच्चों का मार्क्स वेटिंग में है यानी एम डब्ल्यू लगा हुआ है, इसका मतलब क्या है? तो भैया मार्क्स वेटिंग में है, इसके लिए भी आपको करना पड़ेगा थोड़ा सा वेट। जैसा कि हम बताए थे यदि आपके रिजल्ट में गड़बड़ी है तो वो अपने आप सही हो जाने का चांसेस है क्योंकि बहुत ज़्यादा गड़बड़ी है। इसी प्रकार से यदि आपका मार्क्स वेटिंग में है तब पर भी आपको करना पड़ेगा वेट। यदि इनकम्प्लीट रिजल्ट दिखा रहा है आपका तब पर भी आपको थोड़ा सा वेट करना पड़ेगा, वह कंप्लीट स्वतः हो जाएगा, या फिर रीचेकिंग या स्क्रूटनी का फॉर्म आपको फिलअप करना पड़ेगा।
इसी के साथ बहुत से बच्चों का अलग अलग कंप्लेन है कि सर यदि हम रीचेकिंग का फॉर्म फिलअप करते हैं तब पर भी क्या हम बैक पेपर या स्पेशल बैक पेपर का फॉर्म फिलअप करके पेपर दे सकते हैं? तो जी हाँ, बिल्कुल आप दे सकते हो। और क्या कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए, कितना नंबर बढ़ता है कितना नंबर घटता है, ये बताइए सर। तो देखिए हमारी टीम या हम या कोई भी आपको ये नहीं बता सकता है कि आपका नंबर बढ़ेगा कि घटेगा। सिंपल सा मतलब ये है कि भैया ये है आपकी आंसर शीट वाली कॉपी। यदि आप चाहते हो तो आपके पास दो ऑप्शन है। इस कॉपी को एक बार आप क्या करो कि भैया दोबारा से इसमें जितना भी हमने नंबर दिया हुआ है हर आंसर, हर आंसर का उसको काउंट करा लो, या फिर आप किसी दूसरे टीचर से दोबारा से इस कॉपी को ही आप चेक करवा लो। तो ये ऑप्शन आपके पास होता है। अब क्या इससे नंबर बढ़ेगा कि घटेगा, तो भैया ये आप जानोगे कि आपको क्या लगता है। तो भैया यहाँ पे डायरेक्ट अगर इसका कंक्लूजन दिया जाए तो यही है भैया, नंबरिंग काउंट भी करवा सकते हो आप, दोबारा से चेकिंग भी करवा सकते हो। तो ज़्यादातर बच्चों का यही होता है कि भैया ऑफर एक ही बार है तो दोबारा से हम कॉपी पूरी तरह चेक चेक करवाएं, यानी कोई दूसरे टीचर से पूरी तरह से चेक करवाएं, क्या नंबर बढ़ेगा कि घटेगा आप जानो। यदि आप आंसर लिखे होगे तो नंबर बढ़ेगा और नहीं लिखे होगे तो आपका नंबर नहीं बढ़ेगा। ऐसा भी हो सकता है कि आप कम लिखे थे लेकिन आपको नंबर ज़्यादा दे दिया गया है, लेकिन फिर आप चेक कराओगे तो आपका नंबर कम भी हो सकता है, यह भी ध्यान रहे। और कुछ बच्चों का भाई तीन सब्जेक्ट या तीन सब्जेक्ट से ज़्यादा में बैक लगा हुआ है, तो क्या रीचेकिंग का फॉर्म फिलअप करके यदि कुछ सब्जेक्ट में पास हो जाते हैं तो क्या प्रमोट हो जाएंगे? तो जी बिल्कुल ऐसा होता है। यदि आप तीन सब्जेक्ट या चार सब्जेक्ट में आपका फेल है और आप चाहते हो भाई रीचेकिंग करवाते हैं दोबारा से, दोबारा से रीचेकिंग में आप एक या दो सब्जेक्ट में मात्र बैक रह गया आपका, तो फिर आप प्रमोट हो जाओगे सेकेंड ईयर में। तो ऐसा होता है, ठीक जी। अब बाकी सेकंड ईयर की हम बात करें कि सेकंड ईयर में आपका फेल विथ बैक है या ऐसा कुछ है, आप दोबारा चेक कराओ, अदरवाइज आप अपना रिजल्ट दोबारा से अपना परीक्षा फॉर्म फिलअप करो, एग्जाम फॉर्म, और दोबारा से एग्जाम दो। और बाकी फिर भी आपका पर्सनल कुछ डिटेल या ऐसा है जो कि आपको चाहिए जानकारी और यहाँ इस वीडियो में आपको नहीं मिल पा रही है, तो भैया इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो, पहला काम। दूसरा, आप इंस्टा पर हमें फॉलो कर सकते हो, यूजर आईडी है Udit Pharmacy, और वहाँ आप हमसे पूछ सकते हो, हम आपको ज़रूर बताएंगे।